Hello dear class twelve commerce students, welcome back to the class. मैं हूं आपकी अपनी अकाउंटेंसी एजुकेटर अंबिका सिंह। आप सभी का स्वागत करती हूं magnet brains के चैनल पर, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको प्रोवाइड करता है hundred percent free and quality education. यदि आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं starting from class K G to class twelve, और यदि आप आ, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो हम आपको हिंदी मीडियम के कोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं starting from class six to class twelve. C B S E board के सारे कोर्स को हम कवर कराते ही हैं, और यदि आप अदर स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं तो हम अदर स्टेट बोर्ड के कोर्सेज भी कवर करते हैं, जैसे कि दिल्ली, बिहार, यू पी, एम पी, राजस्थान बोर्ड। और यदि आपको ई बुक्स या ई नोट्स का बेनिफिट लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं और उसे भी अवेल कर सकते हैं। Okay, so dear student, Magnet Brains आपको कंप्लीट कोर्स एकदम ऑर्गेनाइज तरीके से प्रोवाइड करता है, along with practice questions, N C E R T solutions. और आपको मालूम है भाई, हम तो accounts पढ़ते हैं, accounts में डेली बेसिस पे आपको एक्सरसाइज की बहुत सारी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराती हूँ मैं, along with M C Q, most important questions, complete chapter revision and और क्या करते हैं भाई, और भी बहुत सारी चीजें करते हैं जो हम आपको प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो करना क्या है भाई, magnet brain से जुड़ना है तो जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और आज की जो क्लास होने वाली है बिल्कुल बढ़िया सी, इसको फटाफट से लाइक कर दो, शेयर कर दो। ठीक है, तो I hope आप सभी ने लाइक शेयर तो कर ही दिया होगा। तो फिर आ जाइए फटाक से क्लास में एंटर कर लेते हैं और देख लेते हैं कि आज हमें पढ़ना क्या है, आज हमारा क्या टॉपिक रहने वाला है, कौन सी चीजें हैं जो आज हमें डिस्कस करनी है। तो as you all know, we are discussing a chapter number three, class twelve का हमारा चैप्टर नंबर थ्री चल रहा है, जिसमें हम काफी सारे कॉन्सेप्ट पहले से ही कवर करते हुए आ रहे हैं, है ना। तो चैप्टर का नाम क्या है, change in profit sharing ratio among the existing partner. की पार्टनरशिप फर्म में जो ऑलरेडी पार्टनर्स होते हैं उन पार्टनर्स में जो प्रॉफिट को शेयर करने का रेशियो है वो चेंज होता है। पहले कुछ और होता है, फिर वो उसको चेंज करते हैं। तो इस तरीके से जब वो प्रॉफिट को चेंज कर रहे होते हैं तो कैसे सारी चीजें होती है, क्या सारे एडजस्टमेंट होते हैं, वो पूरा इस चैप्टर में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो क्या क्या कंप्लीट कर लिया हमने बताओ जल्दी से। सबसे पहले हमने सेक्रीफाइसिंग रेशियो देखना, गेनिंग रेशियो देखना, या सेक्रीफाइसिंग पार्टनर गेनिंग पार्टनर को देखना, उसका रेशियो निकालना, वो सबसे पहली चीज सीखी थी हमने। उसके बाद हमने अकाउंटिंग ऑफ गुडविल सीखा था कि गुडविल का कैसे अकाउंटिंग होती है, गुडविल कैसे डिस्ट्रीब्यूट होती है, कैसे उसका एडजस्टमेंट होता है, कैसे फिर उसकी जनरल एंट्री पास होती है, वो सारा कुछ हम कंप्लीट कर चुके हैं। यदि मिस कर दिया तो भाई देख लेना, प्लेलिस्ट में सारी चीजें आपको मिल जाएंगी, आप वहां से देख लेना। पर आज की क्लास में क्या लेकर आई हूँ, अब हमारी गाड़ी आगे बढ़ेगी, है ना, धीरे धीरे करके हमारी गाड़ी बढ़ रही है आगे। तो my dear students, अब इसके आगे के टॉपिक रहने वाले हैं। तो आगे का जो टॉपिक है वो क्या रहेगा, accounting of reserves, accumulated profit and loss. काफी इंपॉर्टेंट आपका ये रहेगा क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। ये जो पूरा चैप्टर है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग रेशियो हमने फाइंड करना देखा, जो आगे तक काम आएगा, आगे के सारे चैप्टर्स में आपको आना चाहिए कैलकुलेट करना, वहां पे आपसे मतलब हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा।
Then accounting of goodwill भी आगे के जितने भी चैप्टर है ना, एडमिशन, रिटायरमेंट, डिसोल्यूशन, डेथ, वहां सब में भी काम आएगा। कौन सा? अकाउंटिंग ऑफ गुडविल करना। उसके बाद ये जो है ना accounting of reserves, accumulated profit and loss, ये सब कुछ भी आपको वहां पे पढ़ना है, ये सब कुछ भी आपको वहां पे पढ़ना पड़ेगा। ये सारी चीजें आपको आगे तक के चैप्टर्स के लिए बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। यदि सारी चीजें यहाँ पे समझ ली तो आगे तक की लाइन कंप्लीट हो जाएगी, एकदम क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो आ जाइए आगे की लाइन क्लियर करेंगे। पहले यहाँ पे समझ लेंगे कि रिजर्व या फिर एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट या फिर लॉस होता है तो क्या चीजें होती हैं। अब आप पूछो कि रिजर्व क्या होता है, तो मैं बार बार बता चुकी हूँ कि कोई भी कंपनी पूरा प्रॉफिट खर्च नहीं कर देती या फिर पूरा प्रॉफिट अपने पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर देती, प्रॉफिट का थोड़ा सा हिस्सा रिजर्व में रखती है। जैसे हम अपनी बाइक में पेट्रोल रिजर्व में रखते हैं ताकि भाई इमरजेंसी में, अर्जेंट वाली सिचुएशन में काम आ सके, वैसे ही कंपनी अपने प्रॉफिट का थोड़ा सा हिस्सा रिजर्व में लेकर चलती है, रिजर्व में छुपा कर बचा कर रखती है ताकि इमरजेंसी में, फ्यूचर में, अर्जेंट सिचुएशन में वो प्रॉफिट काम आ सके, वो होता है रिजर्व। तो उसका कैसे क्या अकाउंटिंग होती है, क्या उसका आप कह सकते हो एडजस्टमेंट होता है, क्या उसके कैलकुलेशंस करते हैं, वो देखेंगे। फिर उसके बाद कोई यदि प्रॉफिट है, कोई यदि आपको लॉस हुआ है तो वो क्या डिस्ट्रीब्यूट होगा। अब भाई प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा तो जाहिर सी बात है लॉस भी डिस्ट्रीब्यूट होगा। फिर अकाउंटिंग ऑफ जनरल रिजर्व, अब आप देखो बेसिकली आपका ये एक टॉपिक है पूरा, इसके अंदर आपके बहुत सारे टॉपिक हैं जैसे कि जनरल रिजर्व, वर्कमैन कंपनसेशन, ये सब आगे देखेंगे, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन, फिर आपका एक आ जाता है डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ये आपके तीन चार टॉपिक्स रहेंगे इसी के अंदर, इसी के अंदर के ये टॉपिक है। तो आज पहला टॉपिक उठा लेते हैं, है ना, इसको पहले समझेंगे, इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लेंगे। Then जो पहला टॉपिक रहेगा अकाउंटिंग ऑफ जनरल, इसी के अंदर का ये सब टॉपिक है, ठीक है। तो इसको आज उठा लेंगे, इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे और फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चंस फर्दर क्लासेस में समझेंगे, ठीक है। तो आ जाओ आज की क्लास में इसका थोड़ा सा इससे हेलो हाय कर लेते हैं, इसका इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि accounting of reserve, accumulated profit या लॉस होता है तो क्या सारी चीजें करनी पड़ती है और जनरल रिजर्व क्या है क्या नहीं है, इसकी क्या अकाउंटिंग होगी, वो थोड़ा सा आज सीख लेते हैं। तो आ जाओ भाई फटाफट, सभी ने लाइक शेयर कर दिया, सब आ गए ना, आ जाओ। अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारी क्लास। सो हमारा जो टॉपिक है कहाँ से शुरू हो रहा है, accounting of reserve, accumulated profit and loss. इसके अंदर ना बहुत सारे टॉपिक है, मैंने अभी बताया जैसे कि इसके अंदर आपके बहुत सारे तीन चार टॉपिक हैं जो हम हर एक क्लास में सेपरेटली पढ़ेंगे, है ना। आज इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, फिर हर एक क्लास में सेपरेटली पहले कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, उसके बाद उससे रिलेटेड सवाल, क्वेश्चंस, ठीक है, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे। तो आ जाओ पहले इसको रीड कर लेते हैं भाई, चलो इसको रीड कर लेते हैं क्या लिखा है यहाँ पे। यहाँ पे लिखा है कि if at the time of change in profit sharing ratio reserves, accumulated profit and loss exist in the books of the firm, they are transfer to the partners capital account if capital are fluctuating और current account if capital are fixed in their old profit sharing ratio. क्या बोल रहा है ये, क्या बोलने की कोशिश कर रहा है ये? कह रहा है कि यदि आप फर्म में प्रॉफिट शेयरिंग रेशो को चेंज कर रहे हो, यदि वही है तो तो ठीक है, कहानी चलने दो, फिर कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं है, चलने दो भाई जैसी गाड़ी चल रही है। लेकिन परंतु यदि फर्म का जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है, जो पार्टनर के बीच में जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है, यदि वो चेंज हो रहा है, है ना, अभी तक यही कहानी पढ़ रहा है इस चैप्टर में, ठीक है, तो यदि वो चेंज हो रहा है, P S R that is profit sharing ratio आपका चेंज हो रहा है, तो आपकी कंपनी में, आपकी फर्म में यदि कोई रिजर्व रखे, रिजर्व मतलब वो जो प्रॉफिट छुपा के रखते हैं ना, जैसे कि घर में फॉर एग्जांपल घरों में क्या होता है, अपनी मम्मियाँ क्या करती है, पैसे जब आते हैं घर में, जो इनकम आती है, सैलरी आती है, तो थोड़े से पैसे मम्मी बचा के रखती है अपने पास सीक्रेटली, कहीं ना कहीं उनकी सीक्रेट जगह होती है जहाँ वो रख लेती है अपने पैसे बचा के। क्यों? क्योंकि उनको पता है भाई कभी इमरजेंसी आ गई, ठीक है, कभी पापा के पास पैसे नहीं रहे तो भाई काम फिर मम्मी पड़ेगी, तो मम्मी के फिर वो सीक्रेट पैसे निकल के आते हैं, ठीक है, जो हमें नहीं पता वो कहाँ से आ जाते हैं भाई, कब से मम्मी जोड़ के रख रही होती है, पर वो फिर इमरजेंसी के टाइम में, अर्जेंट के टाइम पे जब भाई पापा के पास पैसे नहीं होते हैं, तब क्या करती है मम्मी, फिर अपने सीक्रेट रिजर्व में से पैसे की गड्डी लेके आती हैं, ठीक है ना। वैसे ही जब नोट नोटबंदी हुई थी ना, अपना डिमोनेटाइजेशन आया था, तब भी यही हुआ था, जब पाँच सौ के और हज़ार के नोट आपके क्या हो गए थे, बंद हो गए थे ना, उस टाइम पे मम्मियों के ना पैसे निकल निकल के आए थे, जो कभी नहीं निकलते थे उस टाइम पे निकल के आए, क्योंकि भाई अब तो बैंक में करना ही पड़ेगा, नहीं तो नोट काम का ही नहीं है, फिर तो वो बस एक पेपर का टुकड़ा रह जाएगा। तब उस टाइम भी ऐसा ही हुआ था, है ना। तो यही होता है रिजर्व, जो हम बचा के रखते हैं, इमरजेंसी में काम आएगा, जो हमारी मम्मियाँ करती है। अच्छी आदत है भाई, करना चाहिए, फ्यूचर के लिए सेविंग करनी चाहिए, कोई इसमें मतलब बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है ये, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे अभी हम कंपनी के बारे में देख रहे हैं, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं कि यदि कंपनी के पास भी कोई रिजर्व है, रिजर्व मतलब मैंने बार बार बताया है कि यदि ये पूरा प्रॉफिट है आपका कंपनी का, तो पूरा प्रॉफिट तो आप बांट देते हो, पार्टनर्स में बांट दोगे, लेकिन एक छोटा सा हिस्सा, बिल्कुल छोटा सा हिस्सा आप रखते हो रिजर्व करके कि भाई फ्यूचर में कोई कंडीशन हो गई तो हम इसको काम में ले लेंगे, ठीक है। या फिर कोई एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, यदि मान लो कोई प्रॉफिट है, मतलब फर्म का कोई प्रॉफिट है जो अभी तक बटा नहीं है, है ना, अभी तक वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुआ। वैसे तो आपको मालूम है जो भी प्रॉफिट आता है, सपोज ये प्रॉफिट है, जो भी प्रॉफिट होता है पार्टनर्स में तुरंत बट जाता है, उसमें से थोड़ा सा रिजर्व आप रख लेते हो। लेकिन यदि ऐसा कोई प्रॉफिट है जो अभी तक नहीं बटा, या फिर या फिर यदि कोई ऐसा लॉस है जो अभी तक नहीं बटा, क्योंकि आपको मालूम है प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, दोनों ही चीजें क्या होती हैं, डिस्ट्रीब्यूट होती हैं। तो यदि ऐसा कोई प्रॉफिट है, ऐसा कोई लॉस है जो आपकी बुक्स ऑफ accounts में तो लिखा है परंतु अभी तक डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुआ, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। क्योंकि आप रेशो चेंज हो रहा है तो चेंज कर रहे हो, ठीक है, लेकिन जो भी यदि रिजर्व है, कोई ऐसा प्रॉफिट लॉस है जो अभी तक नहीं बटा, तो पहले इनको डिस्ट्रीब्यूट करो, उसके बाद रेशो चेंज होता है, ठीक है। यदि रेशो चेंज नहीं होता तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसा चल रहा है चलने दो, लेकिन यदि रेशो चेंज हो रहा है तो इस तरीके की कोई चीजें हैं तो पहले वो बांट दो, कहाँ बांटोगे? आपको मालूम है कहाँ बंटता है, पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में जाती हैं चीजें, मैंने पढ़ाया फर्स्ट चैप्टर में, है ना। इस तरीके की चीजें पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में जाएंगी। कब जाएंगी? यदि उसकी कैपिटल, पार्टनर की कैपिटल क्या होगी, फ्लक्चुएटिंग होगी। और यदि पार्टनर की कैपिटल फिक्स्ड होगी तो कहाँ जाएगी, पार्टनर के करंट अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। अब मेन मुद्दा है किस रेशो में जाएगी मैम, क्योंकि अब तो रेशो चेंज कर रहे हैं, ओल्ड से न्यू की तरफ आ रहे हैं और सेक्रीफाइसिंग भी निकालते हैं, गेनिंग भी निकालते हैं, तो ये तीन चार रेशो बहुत कंफ्यूजन है, तो किस रेशो में? तो डियर स्टूडेंट, क्योंकि अब आप पुराने से नए की ओर जा रहे हो और ये सब चीजें तो पुरानी है ना, ये सब चीजें तो पुरानी है ना भाई। रिजर्व आपका पहले से बन के रखा है, है ना, रिजर्व आपका पुराना है, पहले से बन के रखा है। प्रॉफिट या फिर लॉस जो अभी तक नहीं बटा ये पुराना है, है ना, पिछले साल का है या जो अभी तक आप लेकर आए हो। तो ये जब ये सब चीजें पुरानी हैं, पहले की हैं, तो फिर बटना भी तो पुरानी वाले रेशो में ही चाहिए ना, जाहिर सी बात है। पुरानी चीजें पहले से बनाते हुए आ रहे हो तो फिर अब न्यू रेशो में क्यों बांटोगे? तो अब किस रेशो में बांटोगे भाई? ओल्ड, है ना, ओल्ड प्रॉफिट रेशो में ही बांटोगे, क्योंकि ये सब चीजें पहले से बनी है, तो फिर न्यू रेशो में क्यों बांटे? जब पुरानी चीजें पहले से बनी है, ओल्ड है, तो ओल्ड रेशो में ही बटेगी, ठीक है। फिर अब जो न्यू चीजें आ जाएंगी, अब ये रिजर्व जैसे कि आपने बांट दिया, ये प्रॉफिट या लॉस जो भी था आपने सब बांट दिया उनके कैपिटल में या करंट अकाउंट में, सभी पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। फिर अब आपने नया रेशो बना लिया, किस रेशो में? पहले का तो ओल्ड रेशो में बांट दिया, अब आपने नया रेशो बना लिया, तो फिर अब जो नया रिजर्व बनाओगे, नए अब जो प्रॉफिट कमाओगे वो जो बांटोगे फिर वो न्यू रेशो में बांट लेना, नई चीजों को न्यू रेशो में कर देना, परंतु जो पुरानी है उनको तो ओल्ड रेशो में करो, ठीक है। ये आपकी इंपॉर्टेंट चीज थी समझने वाली, समझ गए है ना, कोई दिक्कत कोई परेशानी, राइट। चलिए फिर कह रहा है they are transfer because reserve, accumulated profit, accumulated profit मतलब अनडिस्ट्रीब्यूटेड ना, जो अभी तक डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुआ है ना, अभी तक जिसको आपने डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया वो प्रॉफिट, वो लॉस या कोई भी reserve as on the date of change in profit sharing ratio were earned before the profit sharing ratio change. जाहिर सी बात है प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज होने के पहले कमाया है ये सारा, है ना, ये प्रॉफिट भी पहले कमाया, ये रिजर्व भी पहले का बनाया है, तो भैया क्या कर दो, ओल्ड रेशो में बांट दो, है ना, क्योंकि पहले का है, सब कुछ पहले से अर्न किया है, बिफोर, है ना, पहले किया है, रेशो को चेंज करने से पहले किया है, तो फिर न्यू रेशो में क्यों करेंगे, जब पहले का है तो फिर पहले वाले रेशो में, that is old ratio में करो, बस ये कहानी है, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन में रिजर्व दे के रखेंगे, कुछ भी कोई प्रॉफिट है जो है तो उसको फिर आपको पार्टनर को पहले डिस्ट्रीब्यूट करना होगा, फिर आप रेशो को चेंज कर पाओगे, वो सब हम सीखेंगे वन बाय वन, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है, I hope it is clear. अब बढ़ जाओ आगे, जनरल एंट्री देख लो। अब इसकी जनरल एंट्री भी देख लो, वो भी इंपॉर्टेंट है, है ना, क्योंकि क्वेश्चन में को अब हमने जो पिछले अकाउंटिंग वाले क्वेश्चन किया, अकाउंटिंग ऑफ गुडविल, वहां पे भी जनरल एंट्री मांग रहे थे, तो भाई जनरल एंट्री भी पता होनी चाहिए, कब क्या मांग ले भाई, कुछ नहीं कह सकते। तो आओ इसकी जनरल एंट्री भी देख लो क्या क्या रहेंगे। यदि For transfer of reserves and accumulated profit. अब देखो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, जो आपका रिजर्व होता है ना वो तीन चार कैटेगरीज का होता है, एक ही चीज का रिजर्व नहीं है। अब हम क्या करते हैं, देखो प्रॉफिट हम प्रॉफिट का हिस्सा तो हम लोग रखते हैं, पर कुछ सोच के रखते हैं कि यार ये जो है इस इस चीज के लिए इसको रिजर्व कर लेते हैं। जैसे होता है ना कि हम लोग घरों में कुछ पैसा सेव करके रख के चलते हैं, उसके पीछे का कारण होता है कि यार ये पैसा सेव कर रहे हैं फ्यूचर में घर लेना है, ये पैसा सेव कर रहे हैं यार फ्यूचर में बच्चों की शादी करनी है, ये पैसा सेव कर रहे हैं क्योंकि हमें what ever जो भी है गाड़ी खरीदनी है, या यार बच्चों के फीस देनी है, बच्चों का मतलब अभी जैसे बच्चे स्कूल में है तो आपने सोचा यार कॉलेज में जाएंगे, हायर एजुकेशन में जाएंगे, पढ़ाई लिखाई करेंगे, कॉलेज की फीस ज़्यादा होगी, तो आप आज से सेव करके चल रहे हो, ठीक है, बच्चों की पढ़ाई के लिए, शादी के लिए या घर के लिए, किसी भी रीज़न से आप आज से पैसा सेव कर रहे हो। तो रिजर्व करके रखने का रीज़न पता है ना कि यार शादी करनी है बच्चों की या फिर पढ़ाई में लगेगा, what ever जो भी रीज़न है, पर रिजर्व करने का कुछ ना कुछ रीज़न है। सिमिलरली यदि मैं कंपनी में भी कहूँ तो उसके पीछे का भी रीज़न है। यदि नॉर्मल है, जनरल रिजर्व है तो ठीक है। अब जैसे जनरली मम्मी पैसा आपका बचा के रखती है, आपकी जो मम्मियां हैं वो घरों में पैसा जनरली बचा के रखती है कि यार कभी मान लो पापा घर पे नहीं है, कहीं गए हैं बाहर, उस टाइम पे यदि पैसों की जरूरत पड़ जाए तो यार मम्मी एटलीस्ट क्या करे, अपना पैसा लगा दे वहां पे जहाँ भी जरूरत पड़ रही है। तो ये जनरल रिजर्व है कि यार जनरली कभी कोई सिचुएशन आ गई, जनरली यदि कोई इमरजेंसी आ गई, कोई अर्जेंट सिचुएशन आ गई, तो हम हमारा पैसा जो हमने रिजर्व रखा है वो यूज कर लें, तो वो जनरल रिजर्व है आपका, ठीक है, वो क्या है, जनरल रिजर्व। दूसरा एक हम यदि कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो एक रहता है आपका वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। ये मैं सब अलग टॉपिक से बताऊंगी, ये सब अलग अलग लेके जाऊंगी, ये अलग पढ़ाऊंगी, वर्कमैन अलग पढ़ाऊंगी, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएट फ्लक्चुएशन अलग पढ़ाऊंगी, और एक और होता है डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, वो अलग पढ़ाऊंगी। सारी चीजें अलग अलग लेके पढ़ाऊंगी अलग अलग टॉपिक पे। पर पहले मैं यहाँ बता देती हूँ कि मान लो कई बार आप कंपनी मतलब पैसा रिजर्व क्यों करती है, वर्कमैन कंपनसेशन के लिए, कई बार इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फ्लक्चुएशन के लिए रिजर्व करके रखती है। अब ये क्या है, ये शब्द क्या है, ये सब अलग अलग पढ़ाऊंगी। अभी से पढ़ाऊंगी तो ये क्लास बहुत लेंदी हो जाएगी, हमें इसको लेंदी नहीं करना है, हम अभी इंट्रोडक्शन पे आए हैं तो इसको इंट्रोडक्शन तक ही रखेंगे। ये सबको सेपरेटली जब पढ़ाऊंगी तो इसको बेसिक मतलब इसको मैं बिल्कुल डीप में पढ़ाऊंगी, हर चीज इसके बारे में डीप में बताऊंगी सब कुछ, ठीक है। तो ये अलग अलग कैटेगरी है जिसमें आप रिजर्व करके रखते हो पैसा। कंपनी या तो वर्कमैन कंपनसेशन के लिए पैसा रिजर्व करके रखती है, या इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फ्लक्चुएशन के रिजर्व के लिए पैसा रखती है, या और भी चीज हो सकती है जैसे कि डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए आप रिजर्व करके रखते हो, या और भी आपके मोटिव हो सकते हैं जिससे कंपनी पैसा रिजर्व करके रख के चलती है, ठीक है। तो इस तरीके से अब इसकी एंट्री देख लो, यहाँ पे बेसिकली एंट्री कैसे होती है, यदि ट्रांसफर हो रहा है रिजर्व या फिर एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट, है ना, कंपनी का फर्म का कोई रिजर्व है जो अब आप पार्टनर्स को ट्रांसफर कर रहे हो, तो कैसे करते हो, इस तरीके से करते हो। कोई भी है इनमें से, जरूरी नहीं है सभी हो, क्वेश्चन में या फिर जो भी क्वेश्चन है आपको उसमें एक आध कोई दिया रहता है या दो भी दिए होते हैं, तो जो भी है, जैसे कि कोई रिजर्व है तो डेबिट करो। कहाँ डेबिट करोगे, ऑल पार्टनर कैपिटल या करेंट अकाउंट में। कैपिटल कब होगा, जब फ्लक्चुएटिंग है, करेंट कब होगा, जब फिक्स्ड कैपिटल होगी, ठीक है। तो क्या करना है, यदि कोई रिजर्व है ये सब कुछ एक साथ में एंट्री दी है, अलग अलग आप करोगे, जो भी क्वेश्चन में दिया हो, यदि ये है तो इसकी एंट्री इससे होगी, यदि ये है तो इसकी एंट्री इससे होगी, ठीक है, है ना। यहाँ पे पूरी एक साथ कंपाउंड एंट्री के फॉर्म में आपको एग्जाम्पल में बताया है। जैसे कि यदि कोई रिजर्व है, कंपनी का कोई रिजर्व है जो जनरल है, उसको डेबिट करोगे किसके अकाउंट में, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में। यहाँ पे पार्टनर्स लिखा है, ऑल पार्टनर, मतलब यदि तीन पार्टनर है तो कैसे करोगे, to A partner capital account, to B partner capital account, to C capital account. Partner नहीं लिखोगे, जैसे मान लो तीन पार्टनर है ए बी और सी, तो कैसे लिखोगे, to A capital account, to B capital account, to C capital account, है ना, तीनों में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे रिजर्व। और यदि कोई प्रॉफिट एंड लॉस है जो अभी तक नहीं हुआ डिस्ट्रीब्यूट, तो उसे डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे हम to all partners capital account, right. और यदि वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है उसको डेबिट करेंगे excess of reserve over liability. अब ये सब क्या होता है that I will explain you separately in each of the topics, ठीक है। सो don't feel कि यार ये सब क्या लिखा है, ये सब सेपरेटली आपको एक्सप्लेन किया जाएगा, है ना। तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है तो उसको भी ऑल पार्टनर के अकाउंट में क्रेडिट करते हैं। यदि कोई इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व है उसको डेबिट करेंगे, वही excess of reserve and difference between, ठीक है। इसको हम पूरा जब पढ़ेंगे ना तो मैं बताऊंगी ये सब क्या है। तो क्या करेंगे, सभी पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, किस रेशो में करेंगे, बार बार कह रही हूँ ओल्ड प्रॉफिट रेशो में करेंगे, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, ओल्ड पी एस आर में। और यहाँ पे लिखा है रिजर्व ओवर लाइबिलिटी, तो जो वर्कमैन कंपनसेशन आपका रहेगा, जितनी आपकी लाइबिलिटी है उससे यदि एक्स्ट्रा है तो आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे। ये सब मैं आपको खैर पढ़ाऊंगी, अभी इसको मैं ज्यादा लेंदी नहीं बनाना चाहती। Similarly excess of reserve over the difference between book value and market value, investment की जो बुक वैल्यू है मार्केट वैल्यू, उसका जो डिफरेंस है उस तरीके से वो सब डिस्ट्रीब्यूशन होगा। इसको अभी ये मैं समझना कि यार ये समझ नहीं आया समझ नहीं आया, इसको अभी मैं ज्यादा समझा भी नहीं रही हूँ क्योंकि सेपरेटली डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एंट्री होती है। जो भी रिजर्व है आपका, जो भी रिजर्व है वो डेबिट साइड पे लिखाएगा, जो भी रिजर्व है वो डेबिट साइड में लिखाएगा, और जो आपके पार्टनर्स है जिसको वो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है वो क्रेडिट में लिखाएंगे उन पार्टनर्स के नाम, और ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में डिस्ट्रीब्यूट होगा। क्लियर? कोई दिक्कत कोई परेशानी? ये है जनरल एंट्री आपकी, समझ गए पक्का ना? आप लाइक शेयर कर दो। फिर एक मजेदार सा टॉपिक स्टार्ट कर रही हूँ, ठीक है, एक नया टॉपिक फिर स्टार्ट कर रही हूँ, मतलब इसके अंदर का एक टॉपिक हम आज से शुरू करेंगे, क्योंकि मैंने बताया ना ये सब अलग अलग जाएंगे आपके, इन सब की आपकी अलग अलग क्लासेस जाएंगी, इनके अलग अलग क्वेश्चंस करवाऊंगी, ताकि भाई एकदम you know अच्छी तगड़ी प्रैक्टिस हो जाए, क्योंकि भाई ट्वेल्थ है, बोर्ड एग्जाम है, है ना, हर मतलब सारी चीजें एक बार में नहीं बताऊंगी, सबके लिए अलग अलग क्लासेस लूंगी, सेपरेटली हर क्वेश्चन कराऊंगी, तो सभी को हम एक एक क्लास में लेंगे। तो आज एक टॉपिक को उठा के हम लोग थोड़ा सा उसका इंट्रोडक्शन लेंगे। उससे पहले लाइक शेयर कर दो, फिर देखते हैं वो टॉपिक कौन सा है जो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। लाइक शेयर कर दो, हो गया, सबने लाइक शेयर कर दिया, तो फिर आ जाओ दोस्तों आज का देख लो। अच्छा, इसकी एक एंट्री और रह गई है, किस चीज की रह गई है, डिफर्ड रेवेन्यू की, है ना। डिफर्ड रेवेन्यू का जो एक्सपेंडिचर होता है ना, इसके लिए भी कंपनी रिजर्व करके रखती है। अब ये डिफर्ड रेवेन्यू क्या होता है ये मैं पूरा बताऊंगी। I think या तो आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा तो पता होगा, लेकिन यदि नहीं पता तो मैं दोबारा आपको इसमें बता दूंगी। तो जब भी कोई यदि आपको डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, उसका यदि कोई रिजर्व है, तो उसको क्या करोगे, सभी पार्टनर्स में डेबिट करते हो ओल्ड में, इसको भी ओल्ड पी एस आर में ही करोगे, to profit and loss debit balance है, ठीक है, क्योंकि ये एक तरीके का एक्सपेंस होता है ना, एक तरीके का खर्चा है, डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर एक तरीके का क्या है आपका खर्चा है, इसलिए इसको क्या करते हैं सभी पार्टनर्स के अकाउंट में डेबिट साइड पे रिकॉर्ड करते हैं, टू क्रेडिट साइड में क्या लिखते हैं प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है। ये मैंने आपको एंट्री बताई। और लास्ट में क्या करना है, टू डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, जैसे कि एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस अकाउंट, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट, ये पूरा मैं आपको बताऊंगी सेपरेट वाले टॉपिक में, है ना। तो फिलहाल बस हमने क्या देखा कि यदि फर्म को देखो, ये वाली जो एंट्री थी बेसिकली आपकी, एक बार पीछे चल के देखते हैं, आ, ये वाली, यहाँ पे जो बट रहा था प्रॉफिट एंड लॉस में, ये प्रॉफिट था, ये प्रॉफिट था एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट जो अभी तक डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुआ, तो ये वाला प्रॉफिट पार्टनर्स में यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ये सारी चीजें पार्टनर को मिलेंगी। अब इसके बाद यहाँ पे दो एंट्री किस किस चीजों की है, एक है लॉस की कि यार वो तो प्रॉफिट था, लेकिन यदि फर्म को लॉस है तो क्या होगा, और यदि ऐसा कोई एक्सपेंस है जैसे कि डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, ठीक है, ऐसा कोई एक्सपेंस है तो फिर उसका क्या होगा। तो भाई उसमें करना क्या है, सभी पार्टनर्स के अकाउंट में डेबिट साइड पे होगा। क्यों? क्योंकि ये लॉस है और ये एक एक्सपेंडिचर है, तो लॉस और एक्सपेंडिचर को क्रेडिट साइड पे लिखेंगे। कैसे? टू प्रॉफिट एंड लॉस, क्योंकि ये लॉस है तो ये क्रेडिट साइड पे आएगा। दूसरी चीज, यदि कोई डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है ना, कोई एक्सपेंस है, तो वो आपका क्रेडिट साइड में आएगा। क्लियर है ना? ये है लॉस और एक्सपेंस, किसका, कौन सा एक्सपेंस, डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वाली कहानी, ठीक है, लॉस और एक्सपेंडिचर वाली ये एंट्री है। यदि लॉस और वो है, क्या लॉस और कोई एक्सपेंस है, तो पार्टनर के अकाउंट में डेबिट साइड पे एंट्री होगी, और यदि कुछ रिजर्व है, कोई प्रॉफिट है, तो क्या होगा, पार्टनर क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड होंगे। क्लियर? बस ये डिफरेंस है। जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, एंट्रीज करेंगे, तो आराम से सारी चीजें समझ आ जाएंगी, कोई हेडेक वेडेक वाली बात नहीं है, ठीक है। चलो this is done. अब आ जाओ वही जो मैं कह रही थी कि आज हम पहला टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। मैंने आपको जनरल बेसिक मीनिंग इंट्रोडक्शन दे दिया एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट का, रिजर्व का और लॉस का, देख लिया, एक जनरल इंट्रोडक्शन हो गया, उसकी हमने जनरल एंट्री भी देख ली। अब फाइनली एक पहला टॉपिक स्टार्ट कर लेंगे। इस पहले टॉपिक का आज थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे, फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चन अगली वाली क्लास में देख लेंगे, या फिर आज यदि टाइम रहा तो आज देख लेंगे, समझ लेंगे, ठीक है। तो चलो, अकाउंटिंग ऑफ जनरल रिजर्व्स, ये क्या होता है अब इसको समझो। क्या कह रहा है क्वेश्चन आपसे, question sorry not question, concept आपसे कह रहा है general reserve is a free reserve that is used in the manner as decided by the partners. तो जनरल रिजर्व ऐसा कोई स्पेसिफिक रिजर्व नहीं होता कि यार यदि ये हमने रखा है तो इसको इसी के काम में यूज करेंगे। जैसे कि मान लो घरों में आपके मम्मी पापा बच्चों की शादी के लिए पैसा या बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसा जोड़ जोड़ के रखते हैं, है ना, तो वो एक स्पेसिफिक है उनका मोटिव कि भाई ये पैसा हमने जोड़ा है तो बच्चों की शादी के लिए जोड़ा है, या उनकी पढ़ाई के लिए, या घर बनाने के लिए, व्हाटएवर जो भी उनका मोटिव है।
राइट। तो वो जो मोटिव है उसके लिए उन्होंने पैसा जोड़ा है, तो भाई वो उसको इधर उधर फालतू खर्च नहीं करते, उसको वो सेव करते हुए चलते हैं, क्योंकि उनका मोटिव है, उनको फिक्स्ड है, उनको मालूम है कि भाई ये पैसा हमें उसी काम में लगाना है और कहीं नहीं लगाना। लेकिन यहाँ पे जो जनरल रिजर्व है वो ऐसा कुछ नहीं है। जनरल रिजर्व कोई ऐसा स्पेसिफिक काम के लिए नहीं रखती कंपनी कि भाई वर्कमैन कंपनसेशन के लिए है या इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन के लिए ही है, नहीं। जनरल रिजर्व मतलब जनरली हमने रखा है, जब भी जरूरत पड़ेगी, कोई भी स्पेसिफिक ऐसा कोई काम आएगा तो हम उसमें वो पैसा लगा देंगे, ठीक है। कोई भी अर्जेंट सिचुएशन आएगी तो ये क्या है, एक तरीके का फ्री रिजर्व है, फ्रीली रखा हुआ है, जब भी जरूरत आएगी आप उसको उस तरीके से यूज कर लोगे। जब भी पार्टनर मतलब ऐसा लगेगा कि यार इस पैसे को अब यहाँ लगाना चाहिए, तो पार्टनर वही डिसाइड करेंगे, सभी पार्टनर की जो मतलब वो होगी आपस में जो भी बातें होगी, जो भी वो लोग डिसाइड करेंगे उस हिसाब से वो पैसा हम लगा देंगे, ठीक है। फिर कह रहा है if the question does not specify the use of general reserve it is distributed among the partner in their old profit sharing ratio. अब हम बात कर ले हमारे क्वेश्चन की, क्योंकि हम ये कॉन्सेप्ट समझ ही क्यों रहे हैं, क्योंकि हमें सवाल सॉल्व करना है, हमें तो क्वेश्चन सॉल्व करना है ना, हमारी जो कंफ्यूजन है वो तो क्वेश्चन में रहती है। तो वो मैं आपको बता दूं, यदि हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं और क्वेश्चन में जनरल रिजर्व को लेके कोई डिटेल नहीं दी, कुछ भी एक्सप्लेनेशन उन्होंने नहीं दिया क्वेश्चन में, सिर्फ जनरल रिजर्व दिया और कुछ अमाउंट दिया, मान लो दस हजार बीस हजार का मात्र जनरल रिजर्व दिया है और उससे रिलेटेड कुछ नहीं कहा कि इसको ये करना है वो करना है, यदि कुछ नहीं कहा, क्वेश्चन साइलेंट है, क्वेश्चन यदि कुछ नहीं कह रहा है तो क्या करोगे, उसको आप सिंपली डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे सभी पार्टनर्स में। किस रेशो में, ओल्ड रेशो में। ये मैंने आपको बार बार बताया है ना हमेशा, क्योंकि ये पुरानी चीज है ना, पुराना रिजर्व है, तो ओल्ड रेशो में आप इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे, ठीक है। यदि क्वेश्चन कुछ नहीं कहता कि यार इसको ऐसे करो वैसे करो, क्वेश्चन साइलेंट है, सिर्फ जनरल रिजर्व दिया, अमाउंट दिया है, तो सभी पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट कर दो ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको स्टार बना के नोट्स में लिख लेना, ठीक है, क्योंकि ये ट्रीटमेंट है, आपको मालूम होना चाहिए। फिर आपसे कह रहा है in case they decide to transfer part of general reserve. अब ये तो साइलेंट वाली सिचुएशन हो गई कि क्वेश्चन यदि कुछ नहीं कहता तो ये कर दोगे, परंतु यदि क्वेश्चन कुछ कह रहा है, भाई क्वेश्चन की भी सुननी पड़ती है हमें, है ना, उसके अनुसार ही फिर क्वेश्चन का सॉल्यूशन करना पड़ता है। तो क्वेश्चन यदि कुछ कहना चाहता है, सपोज क्वेश्चन क्या कह रहा है कि they decide to transfer part of general reserve to another reserve, जैसे कि workman compensation reserve या फिर investment fluctuating reserve, the amount decided by the partner is transferred to that reserve and the balance amount is transferred to the capital या current account of the partner in the old sharing ratio. ये क्या बोल रहा है कि यदि मान लो क्वेश्चन साइलेंट है तो तो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर दो ओल्ड रेशो में, परंतु यदि क्वेश्चन कुछ कह रहा है, अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि मान लो क्वेश्चन ये कहता है कि पार्टनर ने ये डिसाइड किया है, कंपनी में फर्म में पार्टनर ने डिसाइड किया है कि जो भी जनरल रिजर्व है जो भी जनरल रिजर्व है उसको किसी दूसरे रिजर्व में ट्रांसफर कर दो। जैसे कि दूसरा रिजर्व क्या होता है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व होता है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएटिंग रिजर्व होता है, या फिर डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, जो भी है, है ना, दो तीन टाइप के हमारे रिजर्व होते हैं। तो यदि ऐसा है कि जनरल रिजर्व का कुछ अमाउंट दूसरे वाले रिजर्व में ट्रांसफर करने को यदि क्वेश्चन कह रहा है तो फिर आप क्या करोगे, तो फिर आपको क्या करना है, जो भी अमाउंट है, जिस भी अमाउंट से वो ट्रांसफर करने का बोल रहा है उस अमाउंट से पहले दूसरे रिजर्व में ट्रांसफर कर दो, ठीक है। क्या कर दो, दूसरे अकाउंट में पहले ट्रांसफर कर दो, और फिर जो भी बैलेंस बच रहा है ना, आधा ट्रांसफर कर दिया, फिर जो आधा बचा हुआ जो बैलेंस है वो फिर क्या होगा, वो कहाँ ट्रांसफर होगा, पार्टनर के कैपिटल या करेंट अकाउंट में, किस रेशो में, ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। समझ आया, नहीं आया, कोई बात नहीं, अभी एग्जाम्पल से समझाती हूँ। देखो क्या एग्जाम्पल दूँ, देखो अभी क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो क्वेश्चन नहीं मतलब कॉन्सेप्ट है बेसिकली। यदि क्वेश्चन साइलेंट है तो, तो समझ आ गया ना, क्वेश्चन कुछ नहीं। ये वाली कंडीशन में क्या कह रहा है, यदि ये जनरल रिजर्व है और कितने का भी है, मान लो दस हजार का है, है ना, टेन के दस हजार का दिया है, तो क्वेश्चन में कुछ नहीं है, सिंपली जनरल रिजर्व दिया है दस हजार का, तो क्या कर दो, सभी पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दो ओल्ड रेशो में, पहली कंडीशन है ना, सिंपल है, इसमें कोई दिमाग नहीं लगाना है, कोई माता पच्ची आपको नहीं करनी है, ठीक है। परंतु परंतु जो अगली सिचुएशन है वो कहती है कि यदि आपका कुछ जनरल रिजर्व है, सपोज करो आपका ये जनरल रिजर्व है, है ना, ये जनरल रिजर्व है इतना, है ना, इतना आपका जनरल रिजर्व है। यदि पार्टनर ने डिसाइड किया है कि जनरल रिजर्व का थोड़ा सा हिस्सा किसी दूसरे रिजर्व में हमें ट्रांसफर करना है, ये है जनरल रिजर्व, मान लो ये है दस हजार का, टेन के लिख देती हूँ, ठीक है, टेन के, ये तो पता ही होगा ना, के मतलब हजार है ना। तो यदि जनरल रिजर्व आपका दस हजार है और पार्टनर कह रहे हैं कि जनरल रिजर्व का थोड़ा सा हिस्सा हम किसी दूसरे रिजर्व में रखना चाह रहे हैं या फिर किसी दूसरे रिजर्व में ट्रांसफर करना चाह रहे हैं, तो कैसे करेंगे। मान लो इन्होंने कहा कि दस हजार का पांच हजार जो है, मतलब दस हजार में से पांच हजार दूसरे में रिजर्व में डाल दो और बचा पांच हजार रखो, तो कैसे होगा, इसका आधा कर दो, ये हो गया पांच हजार, ये हो गया पांच हजार, ये जो पांच हजार है इन्होंने क्या किया, दूसरे रिजर्व में डाल दो, तो इसको कहाँ डाल देंगे, किसी दूसरे रिजर्व में। मान लो ये है आपका वर्कमैन वाला रिजर्व, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है मान लो, तो इस दस हजार में से ये पांच हजार आपने वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व में डाल दिया क्योंकि क्वेश्चन में कहा था और पार्टनर ऐसा डिसाइड करके बैठे हुए हैं। अब दूसरी चीज क्या होगी, अब पांच हजार तो गया, दस में से बचा पांच, तो बचे पांच का क्या करेंगे, ये तो बैलेंस हो गया, इसको इसमें से निकाल दिया, तो ये अब आपके पास बैलेंस आ गया दस हजार। किसका बैलेंस आ गया, जनरल रिजर्व का। पहले जनरल रिजर्व दस हजार की थी, अब जनरल रिजर्व कितने की बची, पांच हजार की, क्योंकि बची पांच हजार हमने दूसरे रिजर्व में ट्रांसफर कर दी। दूसरा रिजर्व कौन सा, workman compensation reserve for example दिया है, ठीक है। अब जो पांच हजार बचा बैलेंस है इसका क्या करना है, तो वही <clears throat> sorry तो वही क्वेश्चन में क्या बोला है कि जो बैलेंस है अब जो बचा है उसे ट्रांसफर कर दो कहाँ पर, पार्टनर के कैपिटल या करेंट अकाउंट में, उनके ओल्ड रेशो में। तो ये जो पांच हजार है अब ये कहाँ चला जाएगा, ये जाएगा पार्टनर्स में, पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। मान लो तीन पार्टनर है, ए बी और सी, तो अब ये तीनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। किस रेशो में, तो हमेशा से बताया है ओल्ड रेशो में, ठीक है, क्योंकि ये पुरानी चीजें हैं तो ओल्ड रेशो में जाएंगी, कोई न्यू व्यू की अभी बात नहीं है, ठीक है। तो ये क्या करना है, जो भी बैलेंस बच रहा है जनरल रिजर्व का उसको पार्टनर्स में बांट दो, जितने भी पार्टनर्स है उसमें बांट दो जो भी बैलेंस बचा है, ठीक है। तो पूरा दस हजार नहीं बिकेगा, पहले हमको बोला है कि दस में से थोड़ा सा अमाउंट जो भी है, मान लो तीन हजार का है, पांच हजार का, दो हजार, जो भी है, यहाँ तो मैंने बराबर बराबर बताया, बट what ever जो भी पोर्शन होगा वो आप दूसरे रिजर्व में ट्रांसफर कर दोगे, बचा हुआ पैसा जितना भी बैलेंस आ रहा है बाकी के पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट कर दो। क्लियर? बस यही है किसकी कहानी, जनरल रिजर्व की कहानी, ठीक है। कॉन्सेप्ट यदि ये ये कहानी समझ आ गई ना तो आप क्वेश्चन आपसे आराम से बन जाएंगे, कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी, यही करना होता है क्वेश्चंस में। क्लियर, समझ में आ गया? ठीक है, तो अभी यहीं तक रखें आज की क्लास को, है ना। ये हो गया हमारा सॉल्व। I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। तो आज की क्लास को हम यहीं तक रखते हैं, है ना, आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। कल दोबारा मिलेंगे तो कल आ जाना भाई यही टाइम पे आना, क्योंकि कल क्या करेंगे, कल यही टॉपिक के क्वेश्चन कराऊंगी, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस कराऊंगी, तो कॉपी पेन लेकर आ जाना, इसी क्लास में आ जाना, ठीक है। क्या कराऊंगी, इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस कराऊंगी, यही टॉपिक से रिलेटेड, तो बस आ जाना क्लास में, है ना। यही वाले टॉपिक के बहुत सारे क्वेश्चंस की सॉल्व करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। तो आज कॉन्सेप्ट पढ़ लिया, अब आपका होमवर्क क्या है, आपका होमवर्क है कि ये जो भी आज पढ़ाया है इसको दोबारा से रिवाइज करके आना। रिवाइज करके आ जाओगे तो कल जब क्वेश्चन करेंगे तो कोई कठिनाई कोई परेशानी नहीं आएगी, और यदि आएगी तो क्वेश्चन के दौरान मैं सब कुछ सॉल्व करा दूंगी, ठीक है। तो कल कॉपी पेन लेके आना। इसको क्या करेंगे, इस कॉन्सेप्ट, कौन सा कॉन्सेप्ट है भाई देख लो, accounting of जनरल रिजर्व, इससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस करेंगे कल की क्लास में, ठीक है। तो भाई कल आ जाना सेम यही टाइम पे, यही इसी प्लेटफॉर्म पर आना, magnet brains में, जो आपको प्रोवाइड करता है फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। यदि आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो हम आपको क्लास के जी से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्स कंप्लीट कराते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में। और यदि आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो हम आपको हिंदी मीडियम के कोर्स भी प्रोवाइड करते हैं, starting from class six to class twelfth. C B S E board के कोर्स को तो हम कवर करते ही हैं, along with that other state board के कोर्स भी कवर करते हैं, जैसे कि Delhi, Bihar, U P, M P, Rajasthan board. इसी के साथ तीन स्पेशल चीजें और हैं आपके लिए, जैसे कि वैदिक मैथ्स, स्पोकन इंग्लिश, यदि इनके कोर्सेज आपको लेने तो फ्री ऑफ कॉस्ट में अवेलेबल हैं, और क्रैश कोर्स जो हम आपको रिवीजन के लिए प्रोवाइड करते हैं। ई बुक्स या नोट्स का बेनिफिट लेना है तो लिंक आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आराम से जाके चेक कर सकते हैं और इसको भी आप अवेल कर सकते हैं, राइट। अब कोर्स कहाँ से देखें तो यूट्यूब चैनल पे पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, हर सब्जेक्ट, हर क्लास, हर एक कोर्स की आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। आप हर चीज़ सीक्वेंस वाइज देख सकते हो, चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज हर चीज़ आपको मिल जाएगी। या फिर हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, या फिर डायरेक्टली वेबसाइट पे जाके भी आप हमारे कोर्सेज देख सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट में, कोई चार्जेस आपको नहीं देने हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Other social media platform use करते हो जैसे कि YouTube, Facebook, Insta, Twitter, WhatsApp, तो भाई यहाँ जाके भी हमें फॉलो जरूर करें, हमारे चैनल से जरूर जुड़े। आज की बढ़िया सी वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, और यदि कोई डाउट हो तो कमेंट सेशन में पूछ लेना। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till that take care and keep learning.